Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, AYUSH कोर्स जिसमें B M S, B H M S, B S M S, B U M S, B Y N S course आते हैं, उनकी काउंसलिंग स्टार्ट हो चुकी है। ये counselling 15% all India quota government seat, 15% all India quota government aided seat, इसके अलावा 100% central university, Delhi university, deemed university के लिए होगी। इस बार प्राइवेट सीट को स्टेट के अंडर दिया गया है, तो हर एक स्टेट की प्राइवेट AYUSH की कॉलेज में 15% ऑल इंडिया कोटा रिजर्व है, यानी कि उसमें 85% स्टेट कोटा के लिए और 15% अदर स्टेट के लिए काउंसलिंग होगी। अगर आप किसी अन्य स्टेट की प्राइवेट AYUSH कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं तो स्टेट की काउंसलिंग के समय 15% सीट के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। AYUSH काउंसलिंग की website double A triple C dot G O V dot in है और इसके रजिस्ट्रेशन की लास्ट डेट फर्स्ट दिसंबर 2020 है और सेकेंड दिसंबर 2020 तक आप चॉइस फिल कर सकते हैं। इस वीडियो में मैं आपको Step by step registration का प्रोसेस बताऊंगा। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि Choice filling के लिए आप हमारी बुक की हेल्प ले सकते हैं, जिसको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स से भी डाउनलोड कर सकते हैं या फिर हमारी website W W W dot chopra education dot com से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें मैंने प्रीवियस ईयर की कट ऑफ भी दे रखी है, जो कॉलेज वाइज और कैटेगरी वाइज है, जिसमें आपको एक आइडिया मिल जाएगा कि आपको कौन सी AYUSH की कॉलेज मिल सकती है। AYUSH की security fees government, government aided, C U, D U के लिए टेन थाउजेंड रुपीज़ है और डीम्ड के लिए फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ है। और आप government, government aided, C U, D U और डीम्ड सभी के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो आपको maximum security fifty thousand rupees pay करनी होगी। तो आइए मैं आपको Step by step form कैसे फिल करना है उसके बारे में बता देता हूं। तो सबसे पहले आपको double A triple C dot G O V dot in पर visit करना है। वहाँ पर आपको कैंडिडेट लॉगिन और न्यू रजिस्ट्रेशन का ऑप्शन मिलेगा। तो आपको सबसे पहले न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करना है। जैसे ही न्यू रजिस्ट्रेशन पर क्लिक करेंगे इस प्रकार का विंडो ओपन होगा। इसमें आपको roll number, application number, candidate name, mother name, date of birth, mobile number, email ID और सिक्योरिटी पिन जो ये नीचे लिखे हुए हैं ये फिल करके सबमिट करना है। तो जैसे ही आप सबमिट करोगे इस प्रकार का एक कैंडिडेट्स एग्रीमेंट आएगा। इसको आपने I agree पर क्लिक करके क्लिक here to proceed पर क्लिक करना है। तो जैसे ही आप प्रोसीड पर क्लिक करेंगे इस प्रकार से आपके ऊपर डिटेल आ जाएगी, roll number, candidate name, father name, gender, rank, mother name, date of birth, category, ये सारी डिटेल आ जाएगी। इसको आप चेक कर लें। इसके बाद में आपने जो मोबाइल नंबर, ईमेल आईडी दिया है वो यहाँ पर शो हो गया।
इसके बाद में आपने कंप्लीट मेलिंग एड्रेस यानी कि आपका एड्रेस फिल करना है जो आपके आधार कार्ड या अन्य आईडी में है। इसके बाद पिन कोड नंबर लिखना है, अल्टरनेटिव मोबाइल अगर कोई है तो ऑप्शनल है, लिख सकते हैं। फ़ोन नंबर है ये भी ऑप्शनल है, लिख सकते हैं आपके पास, नहीं तो कोई आवश्यकता नहीं है। इसके बाद में इसमें सिक्योरिटी क्वेश्चंस दिए गए हैं, ड्रॉप डाउन करके देख लें कौन कौन से सिक्योरिटी क्वेश्चन हैं, उसका आंसर आप नीचे दे दें। ये आपको तब काम आता है जब आप अपना पासवर्ड भूल जाते हैं और फॉरगेट पासवर्ड के लिए अप्लाई करते हैं, तब ये काम में आता है सिक्योरिटी आंसर। इसके बाद में चूज your password करना है। यहाँ पर ध्यान रहे कि पासवर्ड आपने एक कैपिटल लेटर देना है, उसके बाद फिगर देना है। तो इस प्रकार से ये इसमें आपने ये पासवर्ड चूज करना है। या सो पासवर्ड करके देख भी सकते हैं आपने फर्स्ट में क्या पासवर्ड डाला है, उसके नीचे आपने कंफर्म पासवर्ड डालना है। कंफर्म पासवर्ड इसलिए डालना डाला जाता है कि आप दोनों में कंफर्म हैं कि यही पासवर्ड है मेरा। इसके बाद आपके मोबाइल पर जो ओटीपी आया है वो ओटीपी यहाँ इंटर करना है और नीचे जो कैप्चा कोड लिखे हैं वो कैप्चा कोड डालकर आपने प्रोसीड करना है। जैसे ही प्रोसीड करेंगे आपका ये रजिस्ट्रेशन सक्सेसफुली होगा और यहाँ लिखा आएगा the candidate is registered successfully. तो इस प्रकार से नीचे यहाँ क्लिक here to login का ऑप्शन दिया गया है, इस पर क्लिक करके भी लॉगिन कर सकते हैं या फिर आप इसकी वेबसाइट पर जाके यहाँ पर कैंडिडेट लॉगिन पर क्लिक करके रोल नंबर या पासवर्ड डालकर सबमिट करेंगे तो आप इसमें फिर लॉगिन हो जाएंगे। तो जैसे ही आप लॉगिन करेंगे इस प्रकार का इंटरफेस आपके सामने आएगा। यहाँ काउंसलिंग एप्लीकेशन लिखा होगा, इन इन के लिए आपने अप्लाई करना है। डिम्ड के लिए, all India government aided seat के लिए, सेंट्रल यूनिवर्सिटी के लिए, डीयू यूनिवर्सिटी के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। ऊपर इसमें कैंडिडेट डिटेल लिखी होगी। होम पर इसमें क्लिक रहा होता है और यहाँ पर आपने अगर उर्दू में, अरबिक में, इसमें अगर आपने टेंथ पास की तो अपने यस करना, अदरवाइज इसमें नो कर देना है। रिलीजन में अपना हिंदू जो भी है आप इसमें लिख देना है, मदर टंग लिख देना है और इसके बाद में मूव टू नेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो इस प्रकार से आप इसमें ऑल इंडिया कोटा सीट के लिए इसमें अप्लाई हो जाएंगे गवर्नमेंट सीट के लिए। इसके बाद इसमें सेकंड ऑप्शन डिम्ड के लिए है। अगर आप डिम्ड के लिए अप्लाई करना चाहते हैं तो यस करें, अदरवाइज इसमें नो कर सकते हैं आप। तो इसमें मूव टू नेक्स्ट पर क्लिक करें और इसमें all India government aided seat पर अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो इसको यस कर दें, अदरवाइज नो कर दें। इसी प्रकार सेंट्रल यूनिवर्सिटी में करना चाहते हैं अप्लाई तो इसको आप यस करें, अदरवाइज नो कर दें। इसमें डीयू के लिए अगर आपने दिल्ली से इलेवेंथ ट्वेल्थ कर रखा है तो इसमें यस करें, अदरवाइज इसमें नो कर दें अगर आपने इसमें अप्लाई करना है डीयू के लिए। तो जब आप इसमें यस करेंगे तो ये आपसे डिटेल मांगी जाएगी। इलेवेंथ की स्कूल नेम मांगा जाएगा, ट्वेल्थ का स्कूल नेम मांगा जाएगा, पिन कोड मांगा जाएगा।
इसके बाद में आपने अगर पैरामिलिट्री फोर्स से या फिर पुलिस वगैरह से हैं तो येस कर दें, अदरवाइज़ नो पर क्लिक करके प्रोसीड कर दें। इसमें मैं आपको यहाँ बता दूं कि ये जो आप all India quota government aided seat हैं, इसके अलावा सीयू और डीयू, ये जो कॉलेजें हैं इनकी सिक्योरिटी सेम ही है, तो आप इन सभी के लिए अप्लाई करें। अगर आपके मार्क्स कम हैं तो डीम्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने इलेवन ट्वेल्थ दिल्ली से किया है तो डीयू के लिए अप्लाई करें। तो मेरा कहना यह है कि आप डीम्ड में एप्लीकेशन फिल नहीं करना चाहते हैं और इलेवन ट्वेल्थ आपने अदर स्टेट से कर रखा है तो ये तीन के लिए अप्लाई ज़रूर करें। एक तो गवर्नमेंट सीट के लिए, दूसरी गवर्नमेंट एडेड के सीट के लिए और तीसरी सेंट्रल यूनिवर्सिटी के लिए, क्योंकि इन तीनों की फीस सेम ही है, सिक्योरिटी फीस है वो सेम ही है। इसके बाद जैसे ही आप प्रोसीड करेंगे, आगे प्रोसीड करेंगे तो इस प्रकार का ये ऑप्शन आपको दिखाएगा कि आपने किस किस के लिए अप्लाई किया है, वो यहाँ पर लिखा होगा। आपने गवर्नमेंट एडेड कोटा के लिए अप्लाई किया है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी के लिए किया है, ये सारा इसमें दिखाई देगा। यहाँ पर यहाँ पर आपको सिक्योरिटी पिन डालने के बाद प्रोसीड करना है। जैसे ही प्रोसीड करेंगे सक्सेस लिखा आएगा। यहाँ पर आप इसमें डिटेल को एडिट भी कर सकते हैं जो आपने अप्लाई किया है, यानी कि आपका मन फिर बन गया कि मैं डीम्ड के लिए भी अप्लाई करना चाहता हूँ, आपने पहले किया नहीं है तो यहाँ पर एडिट कर सकते हैं। तो ये एडिट पेमेंट से पहले कर सकते हैं। पेमेंट के बाद में अगर आप करना चाहते हैं, जैसे आपने अभी गवर्नमेंट कोटा के लिए या सेंट्रल यूनिवर्सिटी के लिए अप्लाई किया है, आपने पेमेंट कर दिया, उसके बाद में आप सोच रहे हैं कि मेरे को डीम्ड में भी अप्लाई करना चाहिए, तो उस समय रीसेट का ऑप्शन मिलेगा आपको। रीसेट रजिस्ट्रेशन करके फिर आप डीम्ड में दोबारा से अप्लाई कर सकते हैं। इसमें ये सेकंड टाइम में भी रजिस्ट्रेशन का टाइम मिलता है आपको, यानी कि सेकंड काउंसलिंग के टाइम में भी रीसेट रजिस्ट्रेशन का समय मिलता है। तो एडिट यानी पेमेंट से पहले आप इसमें एडिट कर सकते हैं किस किस के लिए आपने अप्लाई करना है। इसके बाद में ये काउंसलिंग एप्लीकेशन का आपको दिखा दिया है यहाँ कि किस किस के लिए आपने अप्लाई करना है, कितना पेमेंट आपने देना है इसमें। इसके बाद में आपके लिए अवेलेबल चॉइस दिखाएंगे कि आपके लिए कितनी चॉइसें हैं। व्यू चॉइस देखेंगे कौन कौन सी कॉलेज के लिए जो आपने अप्लाई किया है तो उसमें कितनी सीटें हैं इसमें। इसके बाद में आपको पेमेंट करना है, पेमेंट करने के बाद चॉइस फिल करनी है। तो प्रोसीड फॉर पेमेंट पर क्लिक करेंगे तो जैसे ही पेमेंट पर क्लिक करेंगे यहाँ हमारी ये सिक्योरिटी मनी के साथ में रजिस्ट्रेशन फीस दिखा रहा है कितनी है, इतना पेमेंट हमें करना होगा। तो गो फॉर पेमेंट पर क्लिक करेंगे। बैंक से जिस पेमेंट से हमने बैंक से पेमेंट करना है, जैसे क्रेडिट कार्ड से करना है, नेट बैंकिंग से करना है, वो इसमें अलग अलग चार्ज दिए हुए हैं और उसमें पेमेंट कर सकते हैं आप। पेमेंट करने के बाद आप काउंसलिंग के लिए कॉलेज फिल कर सकते हैं। तो काउंसलिंग के लिए कॉलेज फिल करने का प्रोसेस सेम ही है जो आपने ऑल इंडिया की एमसीसी की काउंसलिंग में किया था।
और उसके लिए अगर कॉलेज आप फिल कौन से क्रम में कैसे करें तो आप इसके लिए हमारी बुक की हेल्प ज़रूर लें, क्योंकि इसमें मैंने सब कुछ कट ऑफ वगैरह, कैटेगरी वाइज कट ऑफ, कौन सी कॉलेज को पहले फिल करना है, ये सब के बारे में आपको जानकारी मिल जाएगी। तो दोस्तों ये जानकारी थी AYUSH के रजिस्ट्रेशन के बारे में और समय-समय पर AYUSH के बारे में जैसे ही जानकारी मिलती रहेगी मैं आपको इन्फॉर्म कर दूंगा। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।